नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल. छोटा छोटा प्रॉब्लम तो होता ही रहता है और उसका हिसाब से हम आ, सोचा था आज आ, एक वीडियो दे देंगे इसके ऊपर, तो थोड़ा सा लेट हो गया। तो देखिए कुछ कुछ प्लगइन है, जैसे कि कुछ कुछ प्लगइन कुछ बहुत ही दिक्कत करता है और इसका कारण क्या हो सकता है, मतलब हम लोग जब काम करते हैं तो उस टाइम में जैसे कि काम कर रहे हैं, हम लोगों को लग रहा है लेटेंसी हो रहा है, ठीक है। तो लेटेंसी जब हो रहा है तो इसका मेन कारण क्या है, बफर साइज। तो बफर साइज अगर ठीक रहेगा, जैसे कि हम आ, बहुत सारे वीडियो ये भी दिया है, जैसे कि ज़्यादा बफर साइज अगर होगा तो इसका हिसाब से ज़्यादा लेटेंसी का होने का चांसेस ज़्यादा है। तो कुछ कारण होता है जैसे कि लेटेंसी का, आ, तो हम लोग बफर साइज को कम कर देते हैं, ठीक है। बफर साइज जब कम हो जाता है फिर भी जब लेटेंसी कम नहीं होता है तभी दिमाग ख़राब हो जाता है। बेसिकली क्या है, ये लेटेंसी और भी एक जगह है जो जगह से हम लोग कम कर सकते हैं, तो वो जगह के बारे में थोड़ा सा बातचीत करते हैं। जैसे कि ये इधर आप लोग देख पा रहे हो एक ऑडियो ट्रैक हमने लिया है, तो ऑडियो ट्रैक का अंदर हम एक प्रो एल लिया है, जैसे कि हम लोग बोल सकते हैं इसको इसको लिमिटर बोलते हैं, फैब फिल्टर का प्रो एल टू। अच्छा लिमिटर, बहुत ही अच्छा लिमिटर है और ये बहुत ही काम का चीज़ है, मिक्सिंग mastering के लिए बहुत काम काम का है। मगर इसको इसको जब हम इसको ऑन कर रहे हैं, जैसे कि जब इसको हम लोग मॉनिटर को ऑन कर रहे हैं, हेलो हेलो, समझ पा रहे हैं, जैसे कि थोड़ा लेटेंसी हो रहा है, ठीक है, तो ये बहुत प्रॉब्लमेटिक हो जाता है, कभी-कभी ये बहुत प्रॉब्लमेटिक हो जाता है और सिंगर का गाना रिकॉर्डिंग करने में बहुत दिक्कत भी हो जाता है। तो, तो इसका कारण हम लोग क्या करते हैं, बेसिकली एक बटन है, पहले भी हम बोला था और इस चैप्टर में भी हम बोल दे रहे हैं, ये जो कंस्ट्रेन डिले कंपनसेशन जो बटन अभी जो जगह पर हमारा माउस है, ये पर्टिकुलर बटन अगर किसी के पास है नहीं तो इसमें राइट क्लिक करके कंस्ट्रेन डिले कंपनसेशन बटन को इनेबल करना पड़ेगा। किसी के पास हो, नहीं भी हो सकता है, जैसे कि ये दिखा नहीं रहा है, फिर भी हमको एसएमएस करेगा जैसे कि सर हमको दिख नहीं रहा है, तो इसमें राइट क्लिक करके कंस्ट्रेन डिले कंपनसेशन बटन को ऑन करो। इसको करने के बाद अगर हम इसको इनेबल करें तो अगर चलाए तो इसका कोई लेटेंसी नहीं आएगा। देखिए अभी कोई लेटेंसी नहीं हो रहा है। हेलो हेलो, क्यों नहीं हो रहा है? और ये भी काम करना बंद कर दिया है, ठीक है, क्योंकि इसको अगर ऑन करें ऑफ कर देंगे, देखिए काम कर रहा है, फिर इसको ऑन कर रहा है, काम करना बंद कर दे रहा है। तो इसका जो कारण, मेन कारण जो है पर्टिकुलरली ये इफेक्ट लेने का कारण से जब हम इसको ऑन कर रहे हैं आप देख पाओगे ये पर्टिकुलर ये जो इफेक्ट प्लगइन है ये बंद हो गया।
मतलब ये ऑफ हो गया। किस लिए ऑफ हुआ है ना, ये लेटेंसी का एक कारण है। अगर इसको हम ऑन करके रखें और इसको इसको ऑफ ऑफ कर देने से ये ऑन हो जाएगा, ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगा। तो अभी हम हम लोग अगर mixer में जाए तो mixer में एक ऑप्शन है जिधर जो जगह से आप लोग थोड़ा सा इसका देख सकते हो, पर्टिकुलरली ये इफेक्ट प्लगइन लेने का कारण से कितना मिली सेकेंड लेटेंसी हम लोगों को बन रहा है। तो देखिए इसमें प्रो एल टू इंसर्ट में लिया है, पर्टिकुलरली लेटेंसी बन रहा है 65.2 मिली सेकेंड। 65.2 मिली सेकेंड अगर लेटेंसी बनेगा तो आप लोगों को पर्टिकुलरली ये लेटेंसी में आ, काम करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो इसीलिए ये इसको ठीक करने के लिए पर्टिकुलरली अगर ये इफेक्ट अगर आपको देना ही पड़ेगा, मतलब पर्टिकुलर ये इफेक्ट का साथ आप लोग हैबिचुएटेड है, इसको देना ही पड़ेगा, तब एक ऑप्शन हो सकता है। जैसे कि अगर हम लोग पर्टिकुलर जो ट्रैक में हम लोग इसको लिया है, इसका जो पर्टिकुलरली डिले का जो ऑप्शन है इसमें हम लोग माइनस सिक्सटी फाइव कर देंगे। माइनस सिक्सटी फाइव करके अगर हम लोग चलाए, हेलो हेलो हेलो, कुछ काम हुआ है, फिर भी माइनस हम एटी कर देते हैं। Hello check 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 record कर रहा है, hello hello one two three four, फिर भी देखिए हल्का सा लेटेंसी आ रहा है, क्योंकि हम जब बोल रहे हैं तो उस टाइम में लेटेंसी का प्रॉब्लम आ ही जा रहा है। तो बेहतर यही होगा लाइव रिकॉर्डिंग करने का टाइम पर आप लोग इसको पर्टिकुलरली ये इफेक्ट को यूज़ मत करो। इसका पैरेलल कोई अगर इफेक्ट होगा तो लगा दो, कोई प्रॉब्लम नहीं। बहुत सारा लिमिटर होता है, बहुत सारा हम बहुत सारा दिखाया भी है, जैसे कि लिमिटर एल वन लगा सकते हो, एल टू लगा सकते हो, एल वन मैक्सिमाइजर लगा सकते हो, वेव्स का वेव्स का ही हम बोल रहे हैं, और भी बहुत सारा कंपनी का है, कुछ cubase का स्टॉक भी है जो आप लोग पर्टिकुलर उसको यूज़ कर सकते हो, तो वो लेके आप लोग काम कर सकते हो, तब ये ये प्रॉब्लम चला जाएगा, ठीक है। आ, और इसका मेन कारण इधर से भी होता है, जैसे कि कंट्रोल पैनल में जब हम लोग काम करेंगे तो इसमें अगर ज़्यादा लेटेंसी है, जैसे कि इसमें किसी भी कारण से अगर इतना ज़्यादा हो गया, 4096 हो गया, तो इसका कारण से भी लेटेंसी हो सकता है। तो स्टैंडर्ड हम लोग बोल सकते हैं one two fifty six, five hundred twelve, one twenty eight, ये तीनों स्टैंडर्ड है। अगर जब मीडी में काम करोगे 128 ठीक है, अच्छा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, 256 भी कर सकते हो, प्रॉब्लम नहीं है। मगर ऑडियो में जब काम करोगे थोड़ा बफर साइज हल्का सा बढ़ा दोगे तो अच्छा होगा, इसमें आ, काम का क्वालिटी भी बढ़ेगा। तो इसके ऊपर डिटेल वीडियो है ऑलरेडी, आप लोग देख सकते हो। और एक बात है, कुछ कुछ लोग क्या है, ये फोल्डर ट्रैक ले रहा है, फोल्डर ट्रैक का अंदर एट कोई भी ट्रैक को डाल रहा है। जैसे कि ये वाला ऊपर का जो कीजन क्लासिक है, ये फोल्डर ट्रैक के अंदर नहीं, अगर इसको हम ऑफ करें तो देखिए दो ट्रैक इसके अंदर घुस गया, मतलब इसके अंदर दो ट्रैक है। इसको अगर रिमूव करें तो पूरा रिमूव हो जाएगा, नहीं तो इसको इंडिविजुअली हम लोग राइट क्लिक करके रिमूव भी कर सकते हैं, ठीक है। किसी का नहीं हो रहा है, शायद किसी का नहीं हो रहा था तो इसीलिए हमको थोड़ा पिक्चर भेजा गया। तो जैसे कि सर ये ट्रैक डिलीट नहीं हो रहा है, जैसे कि वो हो सकता है हेलियन सोनिक का ही कोई ट्रैक होगा, पर्टिकुलरली ट्रैक डिलीट नहीं हो रहा है। तो ये डिलीट करने का इधर से आप लोग डिलीट कर सकते हो, मगर कभी भी ये जो ऊपर का जो चैनल है इनपुट आउटपुट चैनल, इसको डिलीट मत करो, क्योंकि क्या है ये वाला इक्वल्स टू ये चैनल है आपका स्टीरियो आउटपुट चैनल है। अगर इसको डिलीट कर दोगे, पर्टिकुलरली इसको अगर डिलीट कर दोगे, मतलब इसमें जाके राइट क्लिक करके इसको अगर रिमूव कर देंगे तो इसमें क्या होगा, आपका आउटपुट बंद हो जाएगा तुरंत। तो इस इसीलिए इसको फोल्डेड रहने दीजिए, उसका बाद जितना सारा है। और फोल्डेड ट्रैक में घुसाने के लिए ऐसा ऐसा करना पड़ता है, जैसे कि इसको होल्ड करके इधर ले आना पड़ता है, जब एरो दिखाएगा छोड़ दीजिएगा आ जाएगा। और निकालने के लिए क्या होगा, फिर इसको थोड़ा सा बाहर में निकल निकल दीजिए, मतलब ड्रैग करके बाहर में लेकर आइए, तो हो गया, ये भी बाहर में हो गया। अभी फोल्डर ट्रैक को फोल्ड करो, कोई कुछ नहीं होगा, क्योंकि अभी तीनों ट्रैक अलग से बाहर आ गया। तो इसीलिए फोल्डर ट्रैक का कोई आ, आ, मतलब और कोई ज़रूरत नहीं है। तो फोल्डर ट्रैक में जब काम करोगे तो ऑडियो में काम करोगे तो मज़ा कुछ अलग होगा, क्योंकि ऑडियो में आप लोग इसमें ऑडियो वार्प कर सकते हो एक ही साथ, इसके अंदर जितना सारा ट्रैक रहेगा ऑडियो वार्प आप लोग कर सकते हो। इसके ऊपर भी एक वीडियो अलग से बना दिया है हमने, ठीक है। अभी हम लोग थोड़ा एडिटिंग के बारे में बातचीत करेंगे, उसका साथ साथ mixing mastering के बारे में बातचीत करेंगे, और नया नया जो प्लगइन है जितना कम टाइम में अच्छा मिक्सिंग बन पाएगा उसका हिसाब से हम लोग बातचीत करेंगे और ट्यूटोरियल भी देंगे। थैंक यू दोस्तों, thank you for watching this video. Please subscribe my channel, share the video link. Thank you.
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए साउंड नॉलेज को और करें अपने Music Composition का सपना साकार। Download the app now.